हेलो व्यूअर्स, Elementary particles के इस वीडियो सीरीज़ में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो स्टडी मटेरियल में मैं BARYONS के ऊपर चर्चा करने वाला हूं। तो अपने पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि Elementary particles को हम लोग दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहले हो गए LEPTONS, जो कि फंडामेंटल होते हैं, ये किसी दूसरे पार्टिकल्स के कॉम्पोजिट्स नहीं होते, यानी कि ये अपने से छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हुए नहीं होते हैं। वहीं दूसरी ओर जो Hadrons होते हैं वो दूसरे पार्टिकल्स के कॉम्पोजिट्स होते हैं, यानी वो अपने से छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बने होते हैं। तो Hadrons को हम लोग मेसॉन्स एंड BARYONS में डिवाइड कर सकते हैं। जो मेसॉन्स होते हैं वो एक क्वार्क और एक एंटाई क्वार्क से मिलकर बना होता है। वहीं दूसरी ओर जो हमारा बैरियन है वो तीन क्वार्क से मिलकर बना होता है। और अगर हमारे पास कोई एंटाई बैरियन है तो हम लोग उसे कह सकते हैं कि ये तीन एंटाई quarks से मिलकर बना होगा। ठीक है, तो आज का हमारा ये डिस्कशन स्पेसिफिकली BARYONS के ऊपर है। आज हम लोग सिर्फ और सिर्फ BARYONS के ऊपर फोकस करेंगे। अपने पिछले वीडियोस में मैंने LEPTONS एंड मेसॉन्स के ऊपर डिस्कशन कर रखा है, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शंस में मिल जाएगी। तो जो हमारे BARYONS हैं उन्हें हम लोग दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहले हो गए न्यूक्लियॉन्स और दूसरे हो गए हाइपरॉन्स। तो न्यूक्लियॉन्स, जैसा कि ये नोमेनक्लेचर है न्यूक्लियॉन्स, तो आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा कि जो हमारे neutron एंड proton होते हैं वो न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं और इसलिए उन्हें न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है। तो ये वही कैटेगरी है, न्यूक्लियॉन्स की कैटेगरी, इसमें proton न्यूट्रॉन्स हमारे आ जाएंगे। अब हाइपरॉन्स, अगर आपने strange particles का वीडियो देखा हो तो आपको पता होगा कि कुछ पार्टिकल्स ऐसे होते हैं जो स्ट्रेंज बिहेव करते हैं। स्ट्रेंज बिहेवियर कहने का मतलब है कि वो स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शंस के थ्रू प्रोड्यूस होते हैं और वीक इंटरैक्शंस के थ्रू डिके करते हैं। ठीक है, तो उसमें strange particles में मैंने आपको बताया था कि कुछ मेसॉन्स होते हैं जैसे कि कावॉन्स, और कुछ BARYONS होते हैं जो जैसे कि lambda BARYONS, Cascade BARYONS, कुछ sigma BARYONS, कुछ BARYONS ऐसे होते हैं जो कि स्ट्रेंज बिहेव करते हैं। तो ये जो स्ट्रेंज बिहेव करने वाले BARYONS हैं इन्हें हम लोग हाइपरॉन्स कहते हैं, ठीक है। इसकी लिस्ट में कावॉन्स नहीं आएगा क्योंकि कावॉन्स मेसॉन है, ठीक है, लेकिन lambda, sigma ये सब जो है ये सब बैरियन है और ये सब स्ट्रेंज बिहेव करते हैं, इसीलिए ये हाइपरॉन्स की कैटेगरी में हम लोग इसे डाल देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले न्यूक्लियॉन्स, तो proton neutron को न्यूक्लियॉन्स कहा जाता है, ठीक है। अब proton है तो एंटाई proton होगा और neutron है तो एंटाई neutron भी होगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो BARYONS होते हैं वो तीन क्वार्क से मिलकर बने हुए होते हैं। तो जो हमारा proton होगा वो दो अप क्वार्क और एक डाउन क्वार्क से मिलकर बना होगा। वहीं जो हमारा neutron होगा वो दो डाउन क्वार्क और एक अप क्वार्क से मिलकर बना हुआ होगा। अब अगर एंटाई BARYONS के ऊपर मैं चर्चा करूं तो जो हमारा एंटाई proton होगा वो दो एंटाई अप क्वार्क और एक एंटाई डाउन क्वार्क से मिलकर बना होगा। वहीं जो हमारा एंटाई neutron होगा वो दो एंटाई डाउन क्वार्क और एक एंटाई अप क्वार्क से मिलकर बना होगा। वैसे तो न्यूक्लियर फोर्स के इन्फ्लुएंस में जब ये दोनों पार्टिकल्स यानी neutron और proton न्यूक्लियस के अंदर रहते हैं, यानी न्यूक्लियर फोर्स के इन्फ्लुएंस में रहते हैं, तो ये स्टेबल रहते हैं। लेकिन फ्री, अगर हमारे पास कोई फ्री neutron है तो वो बीटा डीके के प्रोसेस से डीके करेगा। वहीं दूसरी ओर जो हमारा proton है वो स्टेबल रहेगा, ठीक है, proton स्टेबल रहता है। लेकिन अगर हमारे पास कोई फ्री neutron है तो वो बीटा डीके के प्रोसेस से डीके करेगा। देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे इस रिएक्शन में जो हमारा neutron है वो proton में कन्वर्ट हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन और एक एंटाई इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो एमिट करके। यहाँ पे ये सब स्क्रिप्ट में ई नहीं लिखा हुआ है, लेकिन हम लोग जानते हैं, इसके ऊपर हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि ये जो है एंटाई इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो और एक इलेक्ट्रॉन को एमिट करके ये neutron जो है proton में कन्वर्ट हो जाता है। ये कन्वर्ट कैसे होता है? वीक इंटरैक्शंस के थ्रू होता है, है ना। जो weak interactions, weak nuclear force होता है, जिसके force carriers W and Z bosons होते हैं, वो क्या करते हैं, neutron के अंदर जो दो डाउन क्वार्क हैं उनमें से एक डाउन क्वार्क को अप क्वार्क में कन्वर्ट कर देता है, तो वो proton में कन्वर्ट हो जाता है और साथ ही एक इलेक्ट्रॉन एमिट हो जाता है और एक एंटाई इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो एमिट हो जाता है।
अब जैसा कि मैंने बताया कि एक neutron डीके करता है तो इसका हाफ लाइफ टाइम क्या है, 886 सेकेंड्स। ठीक है, हमारा proton स्टेबल होता है। Mass of proton 938.3 mega electron volts, mass of neutron 939.6 in terms of, in units of mega electron volts. Magnetic moment of proton is 2.79 and magnetic moment of neutron is minus 1.91 in units of nuclear magneton. ठीक है, अब हम लोग आते हैं हाइपरॉन्स पे, जो हमारे दूसरे टाइप्स के BARYONS होते हैं। तो जो हाइपरॉन्स होते हैं वो स्ट्रेंज बिहेव करते हैं, यानी कि वैसे BARYONS जो स्ट्रेंज बिहेव करते हैं उन्हें हम लोग हाइपरॉन्स की कैटेगरी में डाल देते हैं। ठीक है, जैसे कि lambda hyperons, sigma hyperons, psi या फिर Cascade भी आप इसे कह, कह सकते हैं, साई और Cascade हाइपरॉन्स। तो ये जो तीन हैं ये स्पिन हाफ के होते हैं। और जो हमारा Omega हाइपरॉन है ये थ्री अपॉन टू स्पिन का होता है। ठीक है, अब ये सब स्ट्रेंज बिहेव करेंगे, इसका मतलब क्या कि यहाँ पे जो हमारे strangeness क्वांटम नंबर होगा उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। ठीक है, उसकी वैल्यू ज़ीरो नहीं हो सकती इन चारों के केस में, इन चारों की कुछ ना कुछ strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू होगी। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं अपने lambda हाइपरॉन्स पे। ठीक है, तो lambda हाइपरॉन्स जो होते हैं उन्हें पहली बार कॉस्मिक रे की स्टडी करते हुए 1947 में डिस्कवर करा गया था। बाद में इसे लैब्स में भी प्रोड्यूस किया जाने लगा। ये जो आप रिएक्शन देख सकते हैं, negative pion plus proton tends to lambda plus neutral kaon. ठीक है, ये जो हमारा रिएक्शन है ये प्रोडक्शन रिएक्शन है। आपको अगर याद हो तो strange particles वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि स्ट्रेंज पार्टिकल हमेशा अपने एसोसिएट स्ट्रेंज पार्टिकल के साथ प्रोड्यूस होता है, अकेले वो प्रोड्यूस नहीं होता। तो देखिए यहाँ पे lambda जो है वो कावॉन, न्यूट्रल कावॉन के साथ प्रोड्यूस हुआ है। ठीक है, तो ये जो lambda है जिसकी बात मैं कर रहा हूँ, lambda हाइपरॉन, ठीक है, ये सिर्फ एक टाइप का lambda है। lambda पार्टिकल्स भी, अ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। ठीक है, चार टाइप्स के, अ, lambda पार्टिकल्स होते हैं, जिनमें तीन टाइप के lambda पार्टिकल्स के बारे में मतलब ऐसा कहा जाता है कि ये ऑब्जर्व हो सकते हैं, और चौथे वाले के बारे में कहा जाता है कि वो अकॉर्डिंग टू standard model वो ऑब्जर्व ही नहीं हो सकता। ठीक है, तो इन जो जो तीन ऑब्जर्व हो सकते हैं उसमें से सिर्फ एक ही है जो हाइपरॉन की कैटेगरी में आता है, इसीलिए इसे हम लोग lambda हाइपरॉन कहेंगे। और बाकी के जो तीन बच गए जिसमें से एक आ, कभी ऑब्जर्व नहीं होने वाला, उनके बारे में मैं वीडियो के एंड में डिस्कशन करूंगा। लेकिन हाइपरॉन्स की कैटेगरी में हम लोग सिर्फ एक ही lambda के बारे में डिस्कस करेंगे, बाकी के तीन lambda इंक्लूडिंग this, इसे कंपैरिजन के लिए इसे भी मैं उस डिस्कशन में शामिल करूंगा, ठीक है। तो इन चारों को, इन चारों लैम्डाज को मैं बाद में भी डिस्कस करूंगा, लेकिन उन चार लैम्डाज में से एक lambda ऐसा है जो कि हाइपरॉन की कैटेगरी में आता है, यानी कि वो स्ट्रेंज बिहेव करता है, इसीलिए वो हाइपरॉन की कैटेगरी में आता है और उसी की मैं अभी बात कर रहा हूँ स्ट्रिक्टली, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे मैंने पहला ही लाइन में लिखा है कि lambda baryons are composites of quark, down quark and a third type of quark which may vary, ठीक है। और दूसरा लाइन देखिए, lambda baryon is a composite of up quark, down quark and a strange quark, ठीक है। अब देखिए ये स्ट्रेंज क्वार्क यहाँ पे आया, यानी strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस वन, यानी कि strangeness क्वांटम नंबर की कुछ वैल्यू है, यानी ये पार्टिकल स्ट्रेंज बिहेव करेगा, ठीक है। बाकी में अब देखिए ऊपर वाले लाइन में क्या लिखा हुआ है, third type of quark may vary, वो वैरी कर सकता है। तो कभी क्या होता है वो स्ट्रेंज क्वार्क इसके केस में हो गया है ना, जैसे मैंने हाइप्रॉन्स की कैटेगरी में रखा है। अब जो दूसरा कैटेगरी है उसमें क्या होता है कि वो चार्म हो जाता है, यानी थर्ड टाइप का क्वार्क जो होता है वो चार्म रहता है, यानी पहला अप, दूसरा डाउन, ठीक है, और तीसरा चार्म। तीन quarks से मिलकर कोई भी बैरियन बनता है। तो जो हमारा दूसरा lambda बैरियन होगा वो एक अप, एक डाउन और एक चार्म क्वार्क से मिलकर बना होगा, ठीक है। वहीं पे तीसरा में बॉटम क्वार्क आ जाता है और चौथा जो standard model के हिसाब से ऑब्जर्व नहीं हो सकता उसमें टॉप क्वार्क आ जाता है, ठीक है। तो इसीलिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के lambda BARYONS होते हैं। उसमें से ये जो यू डी एस यानी अप क्वार्क, डाउन क्वार्क और स्ट्रेंज क्वार्क वाला कॉम्बिनेशन वाला lambda बैरियन है, इसे हम लोग lambda हाइपरॉन की कैटेगरी में रखेंगे क्योंकि ये स्ट्रेंज है। यहाँ पे ये स्ट्रेंज बिहेव करता है और इसकी strangeness क्वांटम नंबर माइनस वन होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये जो हमारा lambda हाइपरॉन है जो कि एक अप क्वार्क, एक डाउन क्वार्क और एक स्ट्रेंज क्वार्क से मिलकर बना है, इसकी मास 1115.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स के आसपास होती है। Half life 2.63 point six three into ten to the power minus ten seconds. तो अब ये डीके करेगा, तो ये हो गए हमारे डीके मोड्स के इक्वेशंस, यानी lambda जो है एक proton और एक निगेटिव पायोन में ब्रेक हो रहा है, फिर lambda जो है वो एक neutron और एक न्यूट्रल पायोन में डीके हो रहा है, ठीक है।
साथ ही आप देख सकते हैं कि ये lambda जो है, ये lambda हाइपरॉन वाला जो lambda है, ये proton plus electron plus anti electron neutrino की तरह भी डीके कर रहा है। और फिर लास्ट वाले इक्वेशन में आप देख सकते हैं, डीके वाले इक्वेशन में ये lambda जो है वो एक neutron प्लस गामा फोटॉन्स में भी डीके कर रहा है, यानी कि ये वीक इंटरेक्शन से भी डीके करता है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन से भी ये डीके करता है, ठीक है। और कॉम्बिनेशन भी कभी-कभी हमें देखने मिलता है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं अपने दूसरे टाइप के हाइप्रॉन में, यानी sigma हाइप्रॉन्स में। जो हमारे sigma हाइप्रॉन्स होते हैं वो तीन टाइप्स के होते हैं, ये ट्रिपलेट्स में पाए जाते हैं, एक sigma plus, sigma zero and sigma minus, यानी कि positive sigma, negative sigma and neutral sigma. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हर पार्टिकल से एसोसिएटेड एक एंटाई पार्टिकल होता है, तो यहाँ पर भी एक sigma एंटाई पॉजिटिव sigma होगा, एंटाई न्यूट्रल sigma होगा और एंटाई निगेटिव sigma भी होगा, ठीक है। जो हमारा पॉजिटिव sigma हाइपरॉन है वो पहली बार 1953 में क्लाउड चैम्बर में आइडेंटिफाई किया गया था और ठीक अगले ही साल sigma माइनस को ब्रुक हेवन के कॉस्मोट्रॉन में डिस्कवर किया गया। Life time of positive sigma is 0.80 into ten to the power minus ten seconds and mass is 1189.4 mega electron volts. ये हमारे कुछ डीके मोड्स, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि ये वीक इंटरेक्शंस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शंस के कॉम्बिनेशंस हैं, इनको आप नोट कर लीजिए। अब मैं आता हूँ life time of negative sigma. It is 1.48 into 10 to the power minus 10 seconds and mass is 1197.4 mega electron volts, यानी पॉजिटिव sigma से थोड़ा ज़्यादा, ठीक है। ये हमारे डीके मोड्स हो गए। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये डीके मोड्स जो हैं ये कॉम्बिनेशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं, ये वीक इंटरेक्शंस हैं, ठीक है। यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन के थ्रू डीके नहीं हुआ है। तो आप इन डीके मोड्स को वीडियो पॉज करके नोट करते जाइएगा, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। Half time of sigma neutral sigma is 7.4 into ten to the power minus twenty seconds, mass of neutral sigma is 1192.6 mega electron volts. और ये देखिए ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शंस के थ्रू डीके हो रहा है, ठीक है, एक lambda में और गामा फोटॉन्स में, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने अगले हाइपरॉन की तरफ, जो कि है साई हाइपरॉन। इसे हम लोग Cascade हाइपरॉन भी कह सकते हैं। अब ये जो है ये Cascade हाइप्रॉन, ये एक मिनट एक मिनट, Cascade हाइप्रॉन के ऊपर डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो हमारे sigma हाइप्रॉन्स हैं उनकी कॉम्पोजिशन क्या है। तो जो हमारा पॉजिटिव sigma है वो दो अप quarks और एक स्ट्रेंज क्वार्क से मिलकर बना होता है, जिस वजह से इसकी strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस वन होती है और इसीलिए इसे हाइप्रॉन की कैटेगरी में रखा गया है। इसमें चार्ज प्लस वन का होता है। जो हमारा न्यूट्रल sigma है उसमें एक अप क्वार्क, एक डाउन क्वार्क और एक स्ट्रेंज क्वार्क होता है। इसमें strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस वन होती है और चार्ज जीरो होता है। उसी तरीके से निगेटिव sigma में चार्ज माइनस वन, strangeness भी माइनस वन, क्योंकि यहाँ पे दो डाउन quarks और एक स्ट्रेंज क्वार्क है। ठीक है, ठीक उसी तरीके से अगर हम लोग अपने एंटाई पॉजिटिव sigma की बात करें तो वहाँ पे आ, दो एंटाई अप quarks और एक एंटाई स्ट्रेंज क्वार्क। अगर हम लोग एंटाई न्यूट्रल sigma की बात करें तो वहाँ पे एक एंटाई अप क्वार्क, एक एंटाई डाउन क्वार्क और एक एंटाई स्ट्रेंज क्वार्क। और अगर हम लोग निगेटिव sigma की बात करें तो वहाँ पे एक एंटाई डाउन क्वार्क, एक एंटाई दो एंटाई डाउन क्वार्क और एक एंटाई स्ट्रेंज क्वार्क। ठीक है, तो इसके कॉम्बिनेशंस को डिस्कस करने के बाद हम लोग फिर वापस आ जाते हैं अपने तीसरे हाइप्रॉन्स पे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सॉरी वापस नहीं आ जाते हैं, हम लोग तो वापस आए थे, अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे हाइप्रॉन पे, यानी साई, यानी या फिर इसे आप Cascade हाइप्रॉन्स भी कह सकते हैं। ये बेसिकली दो टाइप्स के होते हैं, एक नेगेटिव और एक न्यूट्रल। अब इनके एंटाई पार्टिकल्स भी होंगे, एसोसिएटेड एंटाई पार्टिकल्स। तो कॉम्पोजिशन मैं भूल जाऊं उससे पहले पहले ही डिस्कस कर देता हूं कि ये कॉम्पोजिशंस जो होते हैं, Cascade, निगेटिव Cascade में एक डाउन क्वार्क और दो स्ट्रेंज quarks होते हैं, जिस वजह से इसके strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस टू हो जाती है और इसका चार्ज जो है वो माइनस वन हो जाता है। ठीक है, और जो न्यूट्रल Cascade है उसका कॉम्पोजिशन एक अप quarks और दो स्ट्रेंज quarks हो जाता है, जिस वजह से यहाँ पे भी strangeness क्वांटम नंबर की वैल्यू माइनस टू और चार्ज न्यूट्रल। ठीक है, तो half life of negative cascade is 1.64 into 10 to the power minus 10 seconds and mass is 1321.3 mega electron volts. Cascade, negative cascade जो है वो डीके करता है एक lambda और एक निगेटिव पायोन में, या फिर lambda plus electron plus anti electron neutrino में, या फिर lambda plus negative muon plus anti muon neutrino में, या फिर एक negative sigma plus gamma photon में। ठीक है, half life of न्यूट्रल Cascade, अगर हम लोग अब न्यूट्रल Cascade में आ जाएं तो half life of neutral cascade is 2.90 into ten to the power minus ten second and इसका मास जो होगा वो one three one four point eight mega electron volts होगा। अब ये डीके मोड्स की अगर मैं बात करूं तो आ, ये डीके करेगा lambda प्लस न्यूट्रल पायोन में, या फिर positive sigma plus negative muon plus anti muon neutrino में, या फिर positive sigma plus electron plus anti electron neutrino में, फिर प्ल, ये या फिर lambda प्लस गामा फोटोन या फिर neutral sigma plus gamma photon. तो ये देख सकते हैं आप, ये वीक इंटरेक्शंस और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शंस के कॉम्बिनेशन से यहाँ पर ये डीके मोड्स हो रहे हैं। अब हम लोग आते हैं, आगे बढ़ते हैं अपने sigma हाइपरॉन में। तो ये मैंने आपको बताया था कि ये इनकी जो स्पिन होती है वो थ्री बाई टू होती है, ये हाफ स्पिन के नहीं होते, ये थ्री बाई टू स्पिन के होते हैं। ये सिर्फ निगेटिव Omega के फॉर्म में ही रहते हैं, है ना, हमारे पास कोई न्यूट्रल या पॉजिटिव Omega नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं स्क्रीन में, ये प्रोडक्शन रिएक्शन है फॉर निगेटिव Omega, ठीक है। हमारा निगेटिव कावन जो है वो proton के साथ मिलकर एक negative omega plus positive kaon plus neutral kaon, ठीक है। अब यहाँ पे डीके मोड्स की अगर मैं बात करूँ तो निगेटिव Omega जो है वो neutral cascade plus negative pion, फिर negative cascade plus neutral pion, फिर lambda प्लस निगेटिव कावन में भी ये डीके हो सकता है, ठीक है। अब half life is 0.8 into ten to the power minus ten second and mass is one six seven two point four mega electron volts. Magnetic moment of negative hyperon is minus two point zero two nuclear magneton, ठीक है। तो ये हो गया डिस्कशन हमारे BARYONS के ऊपर, यानी कि न्यूक्लियॉन्स और हाइपरॉन्स के ऊपर, ठीक है। अब हम लोग कुछ और BARYONS के ऊपर डिस्कशन करते हैं। उससे पहले अभी तक की जो समरी थी वो हम लोग देख लेते हैं। तो ये जो ये टेबल है इसमें हमारी पूरी समरी है, ठीक है। आ, मैंने सारे पार्टिकल्स के बैरियन मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो डिस्कशन डिस्कस सारे पार्टिकल्स के मैंने नहीं करे थे, तो ये यहाँ पे मेंशन है। आप चाहे तो इसे यहाँ पे इस पॉज करके वीडियो को आप ये पूरा टेबल नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जो हमारे BARYONS होते हैं ना, वो स्पिन हाफ से स्पिन 11 बाई टू तक के पार्टिकल्स डिस्कवर हो चुके हैं। हम लोग जानते हैं स्पिन जो है वो एच कट के यूनिट्स में होता है, है ना, यानी हाफ एच कट के यूनिट्स, हाफ एच कट से लेकर के eleven upon two H cut के पार्टिकल्स डिस्कवर हो चुके हैं, ठीक है, जिनमें आठ पार्टिकल्स ऐसे हैं जिनकी parity plus one by two है और दस पार्टिकल्स ऐसे हैं जो तीन three by two positive three by plus three by two की जिनकी पैरिटी है, इन्हें लो लाइंग BARYONS कहते हैं, ठीक है। अब स्पिन हाफ से ज़्यादा के जो पार्टिकल्स हैं ना, वो बहुत जल्दी डीके कर जाते हैं स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शंस के थ्रू, इसीलिए इन्हें पार्टिकल्स नहीं कहा जाता है, इन्हें रेजोनेंस कहा जाता है। यही बात मैंने आपको मैसॉन के केस में भी बताई थी कि वहाँ पे भी जो हायर स्पिन के पार्टिकल्स होते हैं वो रेजोनेंस के स्टेट्स में होते हैं, है ना, इसीलिए हम लोग उन्हें मेसॉन रेजोनेंस कहते हैं। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पे भी बैरियन रेजोनेंसेस इसे हम लोग कहेंगे। तो जो हमारे ten three by two plus के पैरिटी के पार्टिकल्स हैं, BARYONS हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ Omega माइनस ही एक है जो स्टेबल होता है स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शंस के दौरान, ठीक है। तो ये हो गई बात बैरियन रेजोनेंस की। अब देखिए, अब बैरियन रेजोनेंस की बात कर रहे हैं तो एक पार्टिकल ऐसा ले लेते हैं, है ना, जिस जो रेजोनेंस के फॉर्म में होता है, तो Delta रेजोनेंसेस, ठीक है, Delta रेजोनेंसेस, Delta BARYONS भी आप इसे कह सकते हैं, Delta रेजोनेंसेस इसलिए मैं यहाँ पे कह रहा हूँ क्योंकि ये जो होते हैं ना, ये बहुत जल्दी डीके करते हैं स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शंस के थ्रू, और ये रेजोनेंसेस के फॉर्म में होते हैं, ये पार्टिकल्स के फॉर्म में बहुत कम टाइम के लिए रहते हैं, रेजोनेंसेस इन्हें कहा जाता है इसीलिए, ठीक है। तो इनकी स्पिन जो होती है वो three by two H cut होती है, ठीक है। हम लोग जानते हैं, मैं ये एज्यूम कर कर चल रहा हूँ कि आप ये जान रहे होंगे कि ये जो स्पिन है इसे हम लोग एच कट के यूनिट्स में लिखते हैं, इसीलिए मैं यहाँ वीडियोस में स्पिन लिखने के वक्त एच कट का यूज़ नहीं कर रहा। ये जितने भी स्पिन हैं वो सारे के सारे एच कट के यूनिट्स में हैं, ठीक है। तो जो हमारे Delta रेजोनेंसेस हैं, ये delta plus plus, delta plus, delta naught and delta minus, ठीक है। Delta प्लस प्लस जो होता है वो प्लस टू चार्ज का होता है, Delta प्लस जो है वो प्लस चार्ज का होता है, Delta ज़ीरो जो है वो चार्जलेस होता है, और Delta माइनस जो होता है ना वो निगेटिव चार्ज का होता है, ठीक है। अब इनके कॉम्पोजिशन की अगर मैं बात करूं तो जो Delta प्लस प्लस है वो तीन अप क्वार्क से मिलकर बना होता है, इसका strangeness ज़ीरो होता है और चार्ज प्लस टू होता है। Delta प्लस जो है इसका चार्ज वन होता है, strangeness ज़ीरो होता है, और ये दो अप quarks और एक डाउन क्वार्क से मिलकर बना होता है। जी हाँ, इसका जो कॉम्पोजिशन है वो proton के कॉम्पोजिशन से मेल खाता हुआ है, है ना।
proton के कॉम्पोजिशन में भी दो अप क्वार्क और एक डाउन क्वार्क है, इसीलिए इसे हम लोग proton का हायर मास एक्साइटेशन स्टेट भी कहते हैं। ठीक है, अब जो हमारा न्यूट्रल Delta है उसको अगर आप देखिएगा तो ये इसका कॉम्पोजिशन एक अप क्वार्क और एक दो डाउन क्वार्क होता है, यानी कि हमारे neutron के कॉम्पोजिशन के ही जैसा इसका भी सिमिलर, इसका भी वैसा ही कॉम्पोजिशन है। ठीक है, तो ये इसे भी हम लोग neutron का हायर मास एक्साइटेशन कहते हैं। जो हमारा Delta माइनस है उसमें चार्ज माइनस होगा, होता है और ये सारे Delta पार्टिकल्स स्ट्रेंज बिहेव नहीं करते, इसीलिए स्ट्रेंज क्वांटम नंबर ज़ीरो होता है। और जो हमारा Delta माइनस है वहाँ पे तीन डाउन quarks होते हैं, यानी जो Delta प्लस प्लस है उसमें तीन अप quarks, जो Delta माइनस है उसमें तीन डाउन quarks, और जो Delta प्लस है सिर्फ एक सिंगल प्लस है वो हमारे proton के कॉम्पोजिशन जैसा, और जो हमारा Delta न्यूट्रल है वो neutron के कॉम्पोजिशन जैसा। तो ये जो आपको टेबल दिख रहा है इसमें मैंने आ, हमारे Delta पार्टिकल्स की जो मास है उसे मेंशन करा है मैंने। आ, जो हमारा आइसोस्पिन है यानी थर्ड कंपोनेंट ऑफ आइसोस्पिन उसे मैंने यहाँ पे मेंशन किया है I three के फॉर्म में। जो हमारा पैरिटी है उसे मैंने मेंशन करा है जे सुपरस्क्रिप्ट पी के फॉर्म में। और ये जो चार्ज आपको दिख रहा है क्यू है ना, ये चार्ज है और मीन लाइफ टाइम यहाँ पर है। इन सब सारे पार्टिकल्स की मीन लाइफ टाइम जो है वो लगभग लगभग सेम है। अब अगर मैं डीके स्टेट्स में आ जाऊं तो ये हमारा डीके स्टेट्स हैं इन पार्टिकल्स के। ठीक है, Delta प्लस प्लस जो है वो एक proton और एक पॉजिटिव पायोन में डीके हो रहा है। Delta न्यूट्रल जो है वो एक न्यूट्रल पायोन और एक neutron में डीके हो रहा है, या फिर ये पाई माइनस यानी कि निगेटिव पायोन प्लस proton में डीके हो सकता है। अब जो हमारा Delta प्लस है वो पायोन प्लस प्लस neutron में डीके हो सकता है, या फिर न्यूट्रल पायोन प्लस proton में डीके हो सकता है। अब जो हमारा Delta माइनस है वो निगेटिव पायोन प्लस neutron में डीके हो सकता है। ठीक है, तो ये हो गई बात Delta रेजोनेंसेस के बारे में। अब हम लोग फाइनली lambda BARYONS पे आते हैं। याद है मैंने आपको बताया था lambda पार्टिकल्स के बारे में कि lambda BARYONS तो वैसे चार टाइप के होते हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ एक ही है lambda जो कि हाइपरॉन के केस में आता है। तो अब ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, ठीक है, यहाँ पर ये जो lambda सुपरस्क्रिप्ट ज़ीरो है ये हमारा lambda हाइप्रॉन है, जिसकी बात मैंने करी थी। एक अप क्वार्क, एक डाउन क्वार्क और एक स्ट्रेंज क्वार्क है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये जो triple one five point six eight three plus minus zero point zero zero six ये जो है ये मास है इस पार्टिकल का। उसके बाद आप देख सकते हैं आई, आई मतलब कि हमारा आइसो स्पिन, ठीक है। जे बी मतलब पैरिटी, क्यू मतलब चार्ज, एस मतलब strangeness, सी मतलब चार्मनेस, बी मतलब बॉटमनेस एंड टी मतलब टॉपनेस, ठीक है। अब जो हमारा दूसरा पार्टिकल है ये आप देख सकते हैं lambda सुपर स्क्रिप्ट प्लस और सब स्क्रिप्ट सी। सब स्क्रिप्ट सी का मतलब है, याद होगा आप, आपको lambda बताने वक्त मैंने बताया था कि इसमें एक अप एक डाउन होता है और तीसरा वेरी करता है। तो तीसरा जो वेरी करता है वो अब स्ट्रेंज था lambda हाइपरॉन के केस में, लेकिन इस केस में क्या हो जाएगा, ये सी हो जाएगा। ये जो lambda सी है ये lambda हाइपरॉन नहीं है, ठीक है। lambda हाइपरॉन जो फर्स्ट वाला है वो हमारा lambda हाइपरॉन है, जो कि हाइपरॉन है जी। हाइपरॉन मतलब क्या, वो स्ट्रेंज बिहेव करता है। लेकिन lambda सी जो है इसका strangeness क्वांटम नंबर ज़ीरो, यानी कि इसमें स्ट्रेंज क्वार्क नहीं है और ये स्ट्रेंज बिहेव नहीं करता, इसीलिए यह हाइप्रॉन्स की कैटेगरी में नहीं रहेगा। इसका जो मास होता है वो ज़्यादा होता है हमारे lambda हाइपरॉन से। और फिर ये आप नोट कर सकते हैं इस टेबल को, यहाँ पे strangeness ज़ीरो हो जाएगा और चार्मनेस की जगह प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। फिर ये देखिए तीसरा जो पार्टिकल है ये बॉटम या ब्यूटी भी आप कह सकते हैं इसे, ठीक है। और ऊपर में जो सुपर स्क्रिप्ट ज़ीरो है इसका मतलब कि ये चार्ज लेस है। दूसरे वाले के केस में ऊपर में यानी सब सुपर स्क्रिप्ट में प्लस था, यानी वो प्लस वन चार्ज था उसका। अब यहाँ पे क्या होगा, जो तीसरा क्वार्क आएगा वो बी आएगा, यानी कि बी फॉर ब्यूटी या फिर बॉटम, है ना। तो अब यहाँ पे जो क्वांटम नंबर आ जाएगा वो हो जाएगा बॉटमनेस, यानी strangeness भी जीरो हो जाएगा, चार्मनेस भी जीरो हो जाएगा, बॉटमनेस आ जाएगा और बॉटमनेस की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, ठीक है। उसके बाद जो हमारा लास्ट पार्टिकल है वो देखिए प्लस चार्ज का होगा और टी सब स्क्रिप्ट में टी है, यानी ये जो हमारा तीसरा क्वार्क है वो टॉप क्वार्क हो जाएगा, यानी एक अप क्वार्क, एक डाउन क्वार्क और एक टॉप टॉप क्वार्क, ठीक है। इसका मास जो है उसके बारे में पता नहीं है, क्योंकि according to standard model top quark जो है वो एक हैड्रॉन फॉर्म ही नहीं करेगा, वो बैरियन फॉर्म ही नहीं होगा, है ना, ये एग्जिस्ट नहीं कर सकता अकॉर्डिंग टू standard model, ठीक है। तो ये हो गए हमारे lambda baryons, lambda naught U D S, up quark down quark strange quark, lambda C plus up quark down quark charm quark, lambda B naught U D B यानी up quark down quark bottom quark, lambda T plus यानी up quark down quark top quark. इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही है जिसमें स्ट्रेंज क्वार्क है और सिर्फ वही है जिसका स्ट्रेंज क्वांटम नंबर का वैल्यू होगा, वही होगा जो स्ट्रेंज बिहेव करेगा, इसीलिए इसे उठा के हम लोग हाइपरॉन वाली कैटेगरी में डाल देंगे। तो इस टेबल को भी आप प्यार मोहब्बत से नोट कर लीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट टेबल में हम लोग आते हैं। अब ये जो टेबल है ये हमारे इन्हीं पार्टिकल्स के मीन लाइफ टाइम और डिके मोड्स हैं, ठीक है, कि मोस्ट प्रोबेबली ये कैसे डिके कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप वीडियो को पॉज कर कर इस टेबल को नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा कंसेप्ट, बैरियन का ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या फिर मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं। At last, with the message of universal brotherhood, love and peace, thanks for watching this video. अब हम लोग।